हाँ परिक्रमा पे कैसा लग रहा है?
बहुत ही अच्छा लग रहा है क्योंकि उत्तर वाहिनी परिक्रमा के बारे में सुना था कि narmadaji तीन जगह पे उत्तर वाहिनी होती हैं, मंडला में, ओंकारेश्वर में और गुजरात के तिलकवाड़ा में। तो मंडला में ये परिक्रमा चल रही है तो हमें भी उसका अवसर मिला। हमने सोचा ले पिछले साल भी हुआ था, इस साल लेकिन मिला। तो बहुत ही अलग अनुभूति हो रही है क्योंकि बहुत सारे जगह से लोग यहाँ पर शामिल हुए हैं, उनसे इंटरेक्ट होने का मौका मिल रहा है और अलग-अलग क्षेत्रों से चल रहे हैं, खेतों से कैसे कैसे चलना है, नदी के बीच से कैसे चलना है, तो ये बहुत ही अलग है, सामान्य जीवन से बहुत अलग जीवन है, तो बहुत ही अच्छा लग रहा है।
सुबह से निकले हैं, कुछ खाने पीने को मिला?
रास्ते भर व्यवस्थाएं थोड़ी अच्छी रही हैं, हमें केले, पानी सब जगह, मतलब ऐसा कहीं नहीं लगा कि हम हम पानी की बोतल साथ में लेके चल रहे तो हमें ये लगा कि नहीं रखना चाहिए था। ऐसे एक भी जगह नहीं थी जहां हमें पानी ना मिला हो या खाने के लिए ना मिला हो। तो ये व्यवस्था समिति के द्वारा की गई बहुत ही उम्दा व्यवस्था है और मुझे लगता है कि मंडला वासियों को एक बार ज़रूर इसका आनंद लेना चाहिए।
नर्मदा तट पर जितने धार्मिक आयोजन होते हैं, अधिकतर में प्लास्टिक डिस्पोजल का बहुत उपयोग होता है। इस पूरी परिक्रमा में क्या यह दिखाई दिया आपको?
अभी इस परिक्रमा में तो कहीं नहीं दिखाई दिया है क्योंकि काफ़ी साफ सुथरा था और हमारे साथ में चलने वाले परिक्रमा वासी भी अपने साथ कुछ कुछ संदेश लेके चल रहे हैं, जो स्लेट लगा के चल रहे हैं, कुछ हैं तो अपने साथ टैग किए हुए हैं, तो वो भी एक बहुत अच्छा माध्यम है लोगों को जागरूक करने का। और बहुत यहाँ की narmadaji के किनारे की जनता ऑलरेडी जागरूक है, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि वहाँ पे कहीं पर भी हमें ऐसा कोई कचरा प्लास्टिक देखने को नहीं मिला।